हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। मित्रों, SMART MATH TRICKS की सीरीज़ में ये अगला वीडियो है और आप सभी को पता है पर डे एक वीडियो आपके लिए लेकर आता हूँ और लगातार हम लोग कई पार्ट्स के बारे में बात कर रहे हैं लाभ और हानि पर। तो लाभ और हानि की ये अगली पार्ट है, कई पार्ट्स आपके अपलोड हो चुके हैं। I hope आप सारे पार्ट्स देख चुके होंगे। तो ये प्रश्न जो है ये कॉमनली आपके एग्ज़ाम में कई दफ़ा कई बार रिपीट होता रहता है। तो मेरा एक ही मुद्दा है, एक ही उद्देश्य है कि आप लोगों के लिए ऐसी प्रश्नों की सीरीज़ लेकर आए जाए, वो भी ट्रिक्स के साथ, ताकि जो मित्र गणित में किसी भी वजह से परेशान रहते हैं, गणित में अच्छा स्कोर नहीं कर पाते हैं, वो इन ट्रिक्स की मदद से अपने एग्ज़ाम को बेटर कर सकते हैं, उसमें अच्छे अंक हासिल कर सकते हैं। तो आज बात करेंगे SMART MATH TRICKS में सिर्फ दो सेकंड में आप ऐसे प्रश्नों को, लाभ हानि के ऐसे प्रश्न आप सिर्फ दो सेकंड में सॉल्व करेंगे और, और अपनी ओ एम आर कंप्लीट कर लेंगे। जी हाँ, जैसे ही प्रश्न देखेंगे ओ एम आर में गोला भर के आप अगले प्रश्न पे चले आएंगे। और हमारे एक ही मात्र उद्देश्य है आपकी हेल्प करना और आपके प्रश्न पत्र में आपके समय को बचाना। तो चलिए देर न करते वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो और भी सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल की प्लेलिस्ट पे जरूर विजिट करें और चैनल पर नहीं हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो मित्रों, कुछ ऐसा प्रश्न आज मैं लेकर आया हूँ। वैसे आपने देखा होगा कई पार्ट्स मैंने इस पे लाभ हानि पर लेकर आया हूँ, लगभग चार पांच पार्ट हो चुके हैं। और ये अगला पार्ट है आपके लिए कि ए दस रुपये में ग्यारह संतरे खरीद कर ग्यारह रुपये में दस संतरे बेचता तो उसको लाभ या हानि जो भी हो उसका प्रतिशत बताइए कि लाभ हो रहा है, हानि हो रहा है, क्या हो रहा है। तो ये प्रश्न आपने कई बार देखा होगा और I hope कि आपके चेहरे पे स्माइल ज़रूर आ गई होगी। इन सारे प्रश्नों को आप कहीं नहीं ढूंढते होंगे कि कैसे सॉल्व किया जाए। आज ही हम ट्रिक से जानेंगे और with in a few seconds आप इसको सॉल्व करेंगे। तो मित्रों, जब भी ऐसे प्रश्न आते हैं तो हम कहाँ जाते हैं? अपने मास्टर साहब के पास जाते हैं और उनसे जानते हैं उनकी मास्टर ट्रिक इस प्रश्न के अनुसार। तो चलिए चलते हैं। तो मास्टर ट्रिक में यहाँ पे देखिए मेंशन क्या है, मास्टर साहब ने बहुत अच्छी मास्टर ट्रिक बनाई है। और क्या कहा है मास्टर ट्रिक में कि सामान और ख़रीदा बेचा, आपने जो ख़रीदा है जो बेचा है और आपका जो सामान है उसको एक तरफ रखिए, सामान एक तरफ, ख़रीदा एक बेचा है। मान लीजिए एक्स है, मान लीजिए एक पेन है, ठीक है, एक्स पेन है, उसको दस रुपये में आपने ख़रीदा और फिर उसी पेन को आपने अब जितना भी रुपए में बेच दिया। तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई आपस में लिख लीजिए, एक्स गुणे बी माइनस का साइन वाई गुणे ए और अपॉन में आएगा क्या, A into Y, A into Y यानी कि ये दोनों, कौन सा नीचे वाला और ये ऊपर वाला, ये अपॉन में आएगा और जो इसका रिजल्ट आएगा वो आपका लाभ और हानि होगा। अब बात करते हैं लाभ और हानि होगा कैसे, ये कैसे पहचानेंगे।
तो जब प्लस में वैल्यू आए तो आप सीधा समझ लीजिएगा कि आपको लाभ हुआ है, और माइनस में वैल्यू आए तो वहाँ पे हानि हुई है, है ना सिंपल। तो चलिए और भी सिंपल इसको बनाते हैं प्रश्न को सीधा सॉल्व करके। तो भैया हमारे समक्ष है प्रश्न ये कि दस रुपये में ग्यारह संतरे खरीद कर ग्यारह रुपये में दस संतरे बेच देते हैं, तो लाभ और हानि प्रतिशत हमको सीधा बताना है। तो दस रुपये में भैया हमने ग्यारह संतरे खरीदे और ग्यारह रुपये में दस संतरे बेच दिए। तो क्या करना है यहाँ पे, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। पुनः देख लीजिए अच्छे से, यहाँ समझ लीजिए, दस रुपये में ग्यारह संतरे खरीदे और ग्यारह रुपये में दस संतरे बेच दिए, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई यहाँ पे होगा, तो यहाँ पे दस गुणे दस बटा ग्यारह गुणे माइनस ग्यारह गुणे ग्यारह और बटा में ग्यारह गुणे ग्यारह, यही आएगा ना। ये दोनों ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई ही तो होगा, ऐसा ही तो होगा ना, कैसे होगा फिर। सबसे पहले मैंने लिस्ट में क्या मेंशन किया था मित्रों, यहाँ पे मैंने लिखा था सामान और यहाँ पे लिखा था कितने में ख़रीदा बेचा। तो इस तरफ आपका पैसा होगा, इस तरफ सामान होगा, इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा। ट्रिक है तो ट्रिक हमेशा हम लोग बहुत ही सावधानी से लगाते हैं। तो ग्यारह रुपये में दस संतरे खरीदे, क्या ग्यारह रुपये में दस संतरे खरीदे और दस रुपये में ग्यारह बेच दिए, आ, मतलब ग्यारह रुपये में आपके दस संतरे बेच दिए। अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई इस हिसाब से होगा, ओके। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कैसे करेंगे हम लोग, ग्यारह गुणे ग्यारह माइनस दस गुणे दस बटा दस गुणे दस, ये तो मैंने बोला था ना, X into B Y into A upon Y into A, यही था फॉर्मूला। तो ये हो जाएगा एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस माइनस सौ बटे सौ, तो यहाँ पे इक्कीस बटा सौ हो गया। ये आ गया इक्कीस बटा सौ, अभी प्रतिशत में नहीं आया, प्रतिशत में कन्वर्ट करने के लिए गुणे सौ कर दीजिए, तो ये दोनों कैंसिल, आ गया इक्कीस प्रतिशत, वो भी प्लस में आया, यानी कि आपको लाभ हुआ है। अब यहाँ पे आप सोचेंगे इतना टाइम लग रहा, बिल्कुल टाइम नहीं लग रहा। कैसे, जैसे आपने देखा ग्यारह गुणे ग्यारह माइनस दस गुणे दस, आपके दिमाग में ही कैलकुलेशन चलने लगेगी। इतना सिंपल है, ग्यारह गुणे ग्यारह एक सौ इक्कीस और दस गुणे दस सौ। अब नीचे सौ लिखने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि प्रतिशत में कन्वर्ट करना है, गुणे सौ करेंगे, नीचे नीचे वाला कैंसिल। एक सौ इक्कीस में से सौ माइनस कर दीजिए, इक्कीस बचा, इक्कीस प्रतिशत, वो भी प्लस में आ रहा है, यानी ये आपका लाभ हुआ है आपको। चलिए एक और प्रश्न कर लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से ये चीज़ समझ में आ जाए। जैसे बीस रुपये में तीस पेन खरीदे, तीस रुपये में बीस पेन हमने बेच दिए, तो सीधी सी बात है जो सामान है वो एक तरफ जाएगा और पैसा एक तरफ जाएगा। तो सामान कितना है पहले आपका तीस है, फिर दोबारा सामान कितना है बीस है, पहली बार पैसा कितना बीस है, फिर तीस है, आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो तीस गुणे तीस माइनस बीस गुणे बीस बटे बीस गुणे बीस, यही है ना।
I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तीस तिया नौ सौ, ठीक है, अच्छे से थोड़ा सा यहाँ पे लिख लूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। नौ सौ माइनस बीस गुणे बीस चार सौ बटे चार सौ, यहाँ पे गुणे सौ रहता है प्रतिशत बदलने के, दो जीरो दो जीरो कैंसिल। नौ सौ में से चार सौ घटा पाँच सौ बटा चार, इससे काट दिया हमने तो बारह चौक अड़तालीस, बारह बार जाएगा, बारह बार क्या आ जाए, एक ही बार ले जाएंगे, फिर यहाँ दस जाएगा, दो बार जाएगा, फिर यहाँ पे बीस पाँच, एक सौ पच्चीस प्रतिशत यहाँ पे आया और वो भी प्लस में। तो कितना लाभ हुआ, एक सौ पच्चीस प्रतिशत का लाभ हुआ। अगर निगेटिव यहीं पे वैल्यू आ जाती तो वो क्या हो जाती, हानि हुई, लेकिन यहाँ पे हम लोग को लाभ हुआ है। सो I hope कि ये प्रश्न बहुत बार रिपीट होते हैं। चलिए एक प्रश्न और हम लोग डील कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए। इस प्रश्न को मैं लिख के आपको पहले समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लीजिए कोई ए है, वो रुपीज़ सोलह रुपये में, मान लीजिए सोलह रुपये में नौ पेन खरीदता है, अब डायरेक्टली आप समझिएगा, और बीस रुपये में, रुपीज़ बीस में वो ग्यारह ग्यारह के भाव से बेच देता है। तो उसको लाभ या हानि क्या हुई है ये बताइए। तो मैंने क्या बोला है, सोलह रुपये में नौ पेन खरीदता है और बीस रुपये की दर से ग्यारह पेन बेच देता है। तो यहाँ पे आपको मैंने क्या बोला है, सामान एक तरफ नौ और बटे ग्यारह एक तरफ रहेगा और सोलह बटे बीस एक तरफ रहेगा, है ना। तो यहाँ पे लिखिए सामान नौ और ग्यारह था, वो सोलह और बीस था। यहाँ पे क्रॉस कर दीजिए, कैसा भी ऑर्डर हो आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। तो कैसे हम इसको सॉल्व करेंगे मित्रों, आराम से करेंगे। नौ गुणे बीस माइनस ग्यारह गुणे सोलह बटे ग्यारह गुणे सोलह, प्रतिशत में कन्वर्ट करना है तो गुणे सौ भी कर देते हैं यहाँ पे। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, पच्चीस बटा ग्यारह, जिसको अगर इस फॉर्म में हो तो इस फॉर्म में प्रतिशत ये और ऊपर से प्लस है यानी कि लाभ हुआ है, और इसको अच्छे से और फ्रैक्शन फॉर्म में हो तो दो सही तीन बटे ग्यारह प्रतिशत में भी आएगा। तो कैसा भी प्रश्न आपसे पूछे आप आराम से उसको डील कर सकते हैं। चलिए एक और प्रश्न कर लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से आ जाए प्रश्न। मान लीजिए कोई मान लीजिए कुर्सी है, ठीक है, तो कोई दो सौ रुपये की, दो सौ रुपये में दो कुर्सियाँ मिलती हैं, ठीक है, और दो सौ रुपये में आपकी दो कुर्सी खरीद कर कितने में बेच देता है, मान लीजिए इसको बेच देता है तीन सौ रुपये में आपकी दो जो कुर्सी हैं वो बेच देता है। दो कुर्सियाँ क्या तीन सौ रुपये की दर से आपकी मान लीजिए तीन कुर्सियाँ बेच देता है। ओके, तो क्या करना है, तो सामान एक तरफ और ये एक तरफ, तो सीधा सा दो तीन दो सौ तीन सौ ऐसे ही था ना, आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, ऐसे ही तो था ना।
तो क्रॉस मल्टीप्लाई में क्या होगा, दो गुणे तीन सौ माइनस तीन गुणे दो सौ बटा तीन गुणे दो सौ। इससे भी याद कर सकते हैं कि जो लास्ट वाला रहेगा वही नीचे लिखना है, गुणे सौ कर दीजिए प्रतिशत में निकालने के लिए। तब दो तिहाई छः, छः सौ, तीन दूनी छः, छः सौ और बटे छः सौ। कैसे करेंगे, छः सौ माइनस छः सौ बटे छः सौ गुणे सौ। अब इसका आप आंसर हमको सीधा सा बता दीजिए, इसका जवाब आप मुझे कमेंट में देंगे कि इसमें हानि हुई है कि लाभ हुआ है, और अगर हानि हुई है तो कितनी हुई है, लाभ हुआ है तो कितना हुआ, ये आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। So this was the video friends, और I hope कि ये सीरीज़ आपको बहुत पसंद आई होगी और आपके रिस्पांस काफ़ी अच्छे रहते हैं। और कई लोग बोलते हैं कि इसको प्रोसीजरल मेथड से भी सॉल्व करके बताइए, तो हम लोग यहाँ पे ट्रिक्स और टेक्निक्स सीखते हैं टाइम आपको नहीं कंज्यूम करने के लिए। So this was the video to deal all the typical question जो आप नहीं डील कर पाते हैं। साधारणतः आप टाइम भी अपना वेस्ट करने लगते हैं उसको प्रोसीजरल मेथड से सॉल्व करने में, गुणा भाग जो करते हैं तो उससे आपका टाइम बचता है। सो, ऐसे ही ट्रिक्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आगे कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए आपको ट्रिक्स की वो भी कमेंट जरूर करिएगा। Thank you so much.